अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद यही है कि आप सब अच्छे से होंगे। आज जो बेटा हमारा उन्वान है वो है अलिफ़, यानी आज Haroof e Tehaji का पहला हरफ जो है अलिफ़, वो आज हम सीखेंगे। आप देखिए यहाँ पे बेटा मैंने अलिफ़ यहाँ पे बनाया है। आप देखिए अलिफ़ बिल्कुल सीधे होता है अलिफ़। हाँ, लाल कलर मैंने इसको किया है, लाल रंग इसे मैंने अलिफ़ भरा है। यह है बेटा अलिफ़, बिल्कुल सीधे। हाँ, आप देखिए यहाँ पे अलिफ से मैं आपको दिखाऊंगी अलिफ से क्या आता है। अलिफ से आता है अनार। कौन सा लफ्ज़ आता है? अनार। शाबाश, अलिफ से अनार। वेरी गुड। अनार क्यों? क्योंकि बेटा ये जो पहला हरफ है अलिफ, हाँ अलिफ से क्या आता है? अनार, क्योंकि इसका पहला जो हरफ है वो क्या है? अलिफ। आप देखिए ये जो अनार है ये अंदर से भी लाल है और बाहर से भी लाल है। वेरी गुड। इंग्लिश में इसको क्या कहते हो? पोमेग्रेनेट। वेरी गुड। बहुत सारे आते हैं अलिफ से लफ्ज़, वो आप बेटा खुद देखोगे घर में। यहाँ पे मैंने खाली अनार दिखाया है। चलिए जिगर, अब हम यहाँ पे अलिफ जो है वो हम लिखेंगे। मैं आपको सिखाऊंगी अलिफ जो बिल्कुल सीधे होता है, बिल्कुल सीधी लाइन अलिफ। हाँ शाबाश, यहाँ पर भी अलिफ। वेरी गुड। पहले मैं दो नुक्ते डालूंगी, शाबाश। हाँ, और यहाँ पे छोटी छोटी लाइंस मैं दूंगी बीच में, क्योंकि आप इसको ट्रेस करोगे और इन लाइनों को मिलाओगे। शाबाश। अब ऊपर लिया बेटा पेंसिल, शाबाश। हाँ, ऊपर वाले नुक्ते पर, हाँ ऊपर वाले नुक्ते से लेकर हम नीचे सीधे आएंगे, बिल्कुल इजी है ये, शाबाश। हाँ, नीचे आएंगे, बना अलिफ। वेरी गुड। क्या बना? अलिफ। अब हम यहाँ पर भी ऐसे ही लिखेंगे, ऐसे ही दो नुक्ते मैं दूंगी और बीच में दूंगी छोटी छोटी लाइंस। वेरी गुड। इसको क्या आप करोगे? ट्रेस, यानी ऊपर से नीचे आओगे, बिल्कुल सीधे, बन गया अलिफ। वेरी गुड। हाँ, अब नेक्स्ट वन ऐसे ही हम यहाँ पर भी लिखेंगे, बिल्कुल दो नुक्ते डालेंगे और बीच में से मैं छोटी छोटी लाइंस में दूंगी, आप ट्रेस करोगे, ऊपर से लेकर नीचे तक आओगे सीधे, बन गया अलिफ। वेरी गुड। अब बेटा हाँ ये है अलिफ जो हमने लिखा है। अब मैं दो नुक्ते दूंगी यहाँ पे खाली, अब दो नुक्तों के बीच में हाँ इनको मिलाना है, बन गया अलिफ सीधे। चलिए बच्चा यहाँ पर भी हम लिखेंगे, हाँ दो नुक्तों से अब इनको मिलाया, शाबाश, बन गया अलिफ।
यहाँ पर भी बेटा मैंने दो नुक्ते डाले, इनको हम मिलाएंगे। शाबाश, सीधी लाइन है, सीधी लकीर है और बन गया अलिफ। यहाँ पर भी बेटा ऐसे हम लिखेंगे सीधी लाइन। हाँ, क्या बन गया? अलिफ। हाँ, अलिफ हमने दो लाइन में लिखा है। अब मैं एक नुक्ता यहाँ पे डालूंगी खाली, ये सिंगल लाइन कॉपी है। शाबाश। अब इन दो लाइनों के बीच में लिखोगे सीधे अलिफ। शाबाश। और यहाँ पर भी लिखोगे अलिफ, है ना, बिल्कुल इजी। शाबाश। और यहाँ पर भी हम लिखेंगे अलिफ। शाबाश बेटा। ये था आज हमारा उन्वान अलिफ Haroof e Tehaji का पहला हरफ। मुझे उम्मीद है आपको समझ।